दोस्तों, आज हम बनाएंगे मेथी बेसन की सब्जी। ये हेल्दी होने के साथ साथ टेस्टी भी है और बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने 500 ग्राम मेथी ली है, पत्ते पत्ते ही लिए हैं और इनको 2-3 बार पानी से अच्छे से धुल लिया है। अब हम इनको काट लेंगे। बहुत बारीक नहीं करना है, इस तरह से मोटा-मोटा काट लेना है। बारीक काट कर लेंगे तो मेथी कड़वी लगेगी। इस तरह से मेथी को मैंने काट ली है। अब मैंने गैस पर कढ़ाई रखी है, इसमें हम डाल रहे हैं 1 चम्मच तेल। तेल गरम हो जाने पर हम इसमें ये कटे हुए मेथी डालेंगे और इनको 2 से 3 मिनट तक भून लेंगे, जिससे मेथी थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। इनको भूनते हुए 2 मिनट ही हुए हैं और देखिए मेथी के पत्ते नरम पड़ गए हैं। तो अब हम गैस ऑफ कर देंगे और अब एक बॉल में हम लेंगे आधा कप बेसन। इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इनको मिला लेंगे और इनका एक गाढ़ा घोल तैयार कर लेंगे, जैसे हम पकौड़े के लिए बनाते हैं। और मिलाने के बाद इनको 2 से 3 मिनट तक फेंट लीजिएगा तो मेथी की कतली सॉफ्ट बनेगी। 2 से 3 मिनट फेंटने के बाद देखिए इनका कलर चेंज हो गया है, ये अच्छे से फिट गए हैं। तो अब हम इसमें मेथी डाल देंगे। साथ में डालेंगे 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। और देखिए इसे मैंने बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखा है, इस तरह से गाढ़ा रखा है। तो चलिए अभी हम इसे साइड में रख देते हैं। अब मैंने गैस पर कढ़ाई रखी है, इसमें हम डाल रहे हैं 2 टेबलस्पून तेल। तेल गरम हो जाने पर इसमें हम कुछ साबुत मसाले डाल देंगे। तो इसमें मैंने ली है 1 छोटा चम्मच जीरा, 1 बड़ी इलायची, 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा और 6 से 7 काली मिर्च। जैसे ही जीरा चटक जाए तो हम इसमें प्याज डाल देंगे। यहाँ पर मैंने एक प्याज को बारीक काट कर ले ली है। साथ में 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और इनको 1 से 2 मिनट तक भून लेंगे। 2 मिनट भुनने के बाद इसमें 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इनको भी प्याज के साथ 1 मिनट तक भून लेंगे, जिससे कि इनका कच्चा फ्लेवर निकल जाए। 1 मिनट भुनने के बाद इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। आधा चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है, इससे सब्जी का कलर अच्छा आएगा। 1 चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। इस टाइम गैस का फ्लेम लो कर दीजिएगा, जिससे मसाले जले नहीं, और इनको कुछ सेकेंड भून लीजिएगा।
कुछ सेकेंड भुनने के बाद इसमें दो बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे और साथ में दो से तीन टेबल स्पून पानी डालेंगे और इनको मिला लेंगे। मिलाने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। अब एक इस तरह का चलनी ले लीजिए जिससे हम आटा चालते हैं। अगर ये ना हो तो बीच में एक कटोरी रख दीजिएगा, उसके ऊपर एक प्लेट रख दीजिएगा और इनको ऑयल से ग्रीस कर लीजिएगा। और अब इसके अंदर ये मेथी बेसन का पेस्ट डाल देंगे और इनको चम्मच से बराबर से फैला लेंगे। और देखिए इस पेस्ट को मैंने गाढ़ा रखा है, चलनी में ये बाहर नहीं आएंगे और बहुत जल्दी स्टीम हो जाएंगे। आप चाहें तो इन्हें अलग से भाप में पकाकर भी ले सकते हैं, पर इस तरह से सब्जी जल्दी बन जाती है। इनको कवर कर लेंगे और पाँच से सात मिनट तक पका लेंगे। पाँच मिनट ही हुए हैं और देखिए ये हाथों में बिल्कुल भी चिपक नहीं रहे, ये अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। तो अब हम इनको निकाल लेंगे और इनको ठंडा होने के लिए रख देंगे। और देखिए इधर प्याज टमाटर मसाले भी अच्छे से पक गए हैं, अलग से इनको भूनना नहीं पड़ा है। थोड़े साबुत दिख रहे हैं तो पलटे से दबाते हुए इन्हें चला लीजिएगा तो ये मैश हो जाएंगे। और देखिए बढ़िया से ये मैश हो गए हैं। तो अब हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी डाल देंगे। यहाँ पर मैंने एक गिलास पानी ली है। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इनमें उबाल आने देंगे। इधर ये अच्छे से ठंडे हो गए हैं और देखिए ये जाली के बाहर बिल्कुल भी निकले नहीं हैं। जाली के ऊपर थोड़ा सा दबा दीजिएगा तो कतली आसानी से निकल जाएगी। अब हम इसके पीसेस कट कर लेंगे। मैं इनको इस तरह से छोटे-छोटे चौकोर पीसेस में काट रही हूँ। आप चाहें तो इन्हें बर्फी के शेप में भी काट सकते हैं। और देखिए ये जाली से बहुत आसानी से निकल जा रहे हैं। बेसन को हमने फेंट कर लिया था ना, तो ये एकदम सॉफ्ट बने हैं। इनको आप ऐसे भी खाएंगे ना तो ये बहुत टेस्टी लगेंगे। तो चलिए सारे पीसेस को हमने निकाल ली है। इधर ग्रेवी में उबाल आ गया है तो इसमें ये मेथी के पीसेस डाल देंगे और इनको मिला लेंगे। अब मसालों का फ्लेवर कतली में आ जाए तो इनको कवर करके थोड़ी देर पका लेंगे। दो से तीन मिनट पकाने के बाद इसमें आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। आप देख सकते हैं ग्रेवी गाढ़ी हो गई है और कतली एकदम सॉफ्ट बनी है। ये हमारी मेथी बेसन की स्वादिष्ट सब्जी बनकर तैयार हो गई है। इन्हें आप गर्मा-गर्म रोटी, पराठे, चावल किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। ये मेथी बेसन की सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है।
बच्चे भी इस सब्जी को बहुत पसंद से खाते हैं। तो दोस्तों, मेथी की सब्जी तो आपने बहुत तरीके से बनाई होगी, एक बार मेरे तरीके से बनाकर देखिए। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। और रेसिपी ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और रोज़ नई इनोवेटिव रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।